आप सब को सोगत है, हम कर रहे हैं रिकॉर्डिंग आठ जुन की शुरुदन में परमात्मा प्रता कहते हैं कि अपनी सुक्षम शक्तियों पर विजयी बनने वाले राजरशी, सुराजय अधिकारी, आत्मा भवा राजरशी और सुराजय अधिकारी, इन दो शब्द पर हम ध्यान देंगे करमेंद्रिये जीत बनना तो सहज है, करमेंद्रिये के उपर कंट्रोल करना तो हमारा सहज है, लेकिन मनबुद्धी संसकार जो सुक्षम करमींद्री हैं इन सुक्षम शक्तियों पर विजय बनना ये सुक्षम अभ्यास है हम वैसे भी देखा जाए तो लौकिकता में दुनिया में दुनियादारी में भी देखा जाता है तो आपर body language बहुत सिखा जाती है और कहा जाता है कि देखने का नजरिया, उठने बाटने का नजरिया बात करता है समय हाथ कहा रखना है, कैसे करना है आँखों का expression कैसा होना चाहिए, smile कैसी होनी चाहिए यह सब कुछ सिखाया था body language तो हम control तो कर लेते हैं physical senses पे अपनी कि हम एक right impression किसी और को दे पाएं लेकि परमातर कहते हैं कि लेकिन अंदर जो चल रहा है मन, बुद्धी, संसकार, कि हमारे मन के संकल्प कैसे चल रहे है बुद्धी हमारी कितनी clean है, साफसपा है हमारी बुद्धी में feelings भी आती है और संसकार हमारी जो habits है वो सब कुछ जो है अंदर चल रहा है अंदर कुछ बाहर कुछ तो ये problem हो रहती है तो इसलिए परमातर कहते हैं कि यह सुक्षम अभिहास है कि मन, बुद्धी, संसकार को भी control करना और जो हम चाहें express करना बाहर वही हम अंदर भी सोच रहे हों और समझ रहे हों जिस समय जो संकल्प, जो संसकार emerge करने चाहें वही संकल्प, वही संसकार सहज अपना सकें यह बहुत important है जिस समय जो संकल्प चाहें कोई situation आई, कोई बाची चल रही है उस समय मुझे क्या सोचना है और मेरे संसकार मेरे किस आदत के द्वारा मुझे इस situation में react करना है, यह सब कुछ हमारे control में हो तब जाकर के सुक्षम control रहेगा, यह तो क्या होगा जो हमने सीखा है भार से, औरों से सीखा हुआ है, और जो हम अंदर से हैं जैसे हैं, अगर हमारे अंदर क्रोध है, इर्शा घ्रिना है, तो वो automatically बहार आ जाएगा तो इसलिए प्रवाद करते हैं, जिस समय जो संकल्प जो संसकार इमर्ज करने चाहें वही संकल्प, वही संसकार सहच अपना सकें और वो भी कौन से? रुहानी संसकार और रुहानी संकल्प, यह नहीं कि किसी ने क्रोध किया, तो हमें भी क्रोध का इस संसकार अपनाना है समय, जो समय चल रहा है, उसके नुसार वो कर रहा है, नहीं इसको कहते हैं, सुक्षम शक्तियों पर विजय अर्थात, राज रिशी हो जाओ, कि कोई situation आई है, कोई चीज की पर focus करना है, मुझे यह चीज attention चाहती है यह कारे attention चाहता है, यह विक्ती attention चाहता है, इसकी बात सुननी important है और आप अपने संकल्प को order करो अगर संकल्प शक्ति को order करो कि अभी अभी एकागरचित हो जाओ, सारे इस तरफ से focus हटातो, focus हो इस बात पर जो राजा का order उसी घड़ी, उसी प्रकार से मानना यही है राज अधिकार की निशानी तो सुराज अधिकार मलई यह हो गया, और राज रिशी सुक्षम शक्तियों पर विजए मतलब राज रिशी और सुराज अधिकार की जो order किया, वो माने एकागर हो जाओ, चारो तरफ से focus अटादो, वो माने तो जाकर कहा जाएगा की सुराज अधिकारी की निशानी इसी अभ्यास से अंतिम पेपर में पास होगा, वो अंतिम पेपर में उस समय मन को एकागर करना अपनी करमेंदरियां चाहती है कि नहीं, उनकी तरफ भागें लेकिन उपर से आ रहा है, पर मत में से order नहीं वहीं पे खड़े रहो, ये सारी चीज़ों को मानना, करमेंदरियों को सरफ उपर कंट्रोल नहीं, मन, बुद्धी, संसकार के उपर कंट्रोल, फीरिंग के उपर कंट्रोल, अंतिम सीन को देखते हुए कंट्रोल करना तब जाके पास हो पाएंगे, जब हमारे उपर सेल्फ कंट्रोल होगा सिल्फ मतलब आत्मा के मन बुद्धी संस्कार के उपर कंट्रोल और साथी साथ हम जो चाहें जिस तिती में चाहें जिस शक्ति को अपलाई करना चाहें वो समय एक्टिफ हो चाहे ओम शान्ती